नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Dr. Vineet और आज फिर से हम लॉगरिथम के बचे हुए पार्ट यानी लॉगरिथमिक टेबल्स के बारे में आज पढ़ने वाले हैं। पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि लॉगरिथमिक रिलेशंस कैसी होती हैं, उनके बीच में क्या, उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं और वो कैसे रिलेटेड होते हैं। तो ये है आपके सामने जो दिख रहा है बोर्ड पे, ये है लॉगरिथमिक टेबल। इस लॉगरिथमिक टेबल में जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है उससे हम लॉग लॉगरिथम, किसी भी नंबर का लॉगरिथम कैसे निकालते हैं वो आज हम सीखेंगे। किसी भी रैंडम नंबर का, कुछ हमने कॉमन नंबर्स के लॉगरिथम्स हमने पिछले लेक्चर में देखे थे कि कैसे निकाल सकते हैं। जैसे कि हमारे पास अगर लॉग टू और लॉग थ्री की वैल्यूज़ थी तो हमने लॉग सिक्स या उससे रिलेटेड टू और थ्री के मल्टीपल्स की जो वैल्यूज़ थी, लॉगरिथम की वैल्यूज़ थी वो हमने निकाली थी। लेकिन आज हम देखेंगे किसी भी रैंडम नंबर का, क्योंकि कुछ भी हो सकता है, वो डेसिमल्स में हो सकता है, फ्रैक्शंस में हो सकता है, बहुत बड़ा हो सकता है, बहुत छोटा हो सकता है। तो ऐसे नंबर का लॉगरिथम हम कैसे इस टेबल की मदद से निकालेंगे वो आज हम सीखने वाले हैं। लॉगरिथमिक टेबल को सीखने से पहले आज मैं थोड़ा सा रिवीजन करा दूँगा लगभग एक मिनट में। पिछले क्लास में हमने क्या देखा था। पिछले पिछले क्लास में हमने देखा था कुछ लॉगरिथमिक रिलेशंस के बारे में। तो सबसे पहले लॉग को डिफाइन किया था कैसे हमने। अगर हमारे पास a to the power x is equal to b है तो इसको लॉगरिथमिक फॉर्म में हम लिख सकते हैं log of b to the base a is equal to x। यही लॉगरिथमिक रिलेशन होता है। जैसे एक्सपोनेंशियल फॉर्म में अगर लिखा हुआ है तो उसे लॉगरिथमिक फॉर्म में कैसे लिखेंगे। इसके अलावा हमने कुछ चार तरह के रूल्स पढ़े थे जिसको हम प्रोडक्ट रूल बोलते हैं, क्वोशेंट रूल बोलते हैं और पावर रूल और बेस चेंजिंग रूल। तो सबसे पहले देखते हैं प्रोडक्ट रूल क्या होता है। अगर हमारे पास लॉगरिथम में एक ऐसा नंबर है m into n into p और हमारे पास बेस है a, तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं। इंडिविजुअल जो ये फैक्टर्स हैं इनके लॉगरिथम के रूप में कैसे लिखेंगे, तो हम कुछ इस तरह से लिखते हैं log m to the base a plus log n to the base a plus log p to the base a। उसी तरह से अगर ये क्वोशेंट के फॉर्म में है log to log m by n और बेस्ड a, तो इसे हम लिख सकते हैं log m और log n के टर्म्स में, लेकिन वहां पे पॉजिटिव साइन के बजाय क्या आ जाएगा, negative sign, log n a। इसके अलावा हमने देखा था पावर फार्मूला, यानी कि अगर कुछ इस तरह का फंक्शन हो, इस तरह का नंबर हो या इस तरह का वेरिएबल हो हमारे पास लॉगरिथम में और यहाँ बेस a हो, तो इसे हम लिख सकते हैं, इस पावर को सीधे हम बाहर ला सकते हैं और इसे लिख सकते हैं n log x to the power a। इसके अलावा हमने देखा था बेस चेंजिंग फार्मूला, और बेस चेंजिंग फार्मूला कुछ इस तरह से होता है। अगर हमारे पास कुछ इस तरह से नंबर दे रखा है log m to the base n और इस बेस को अगर हमें बदलना हो तो हम इसे कैसे बदल सकते हैं वो देखते हैं। इसे हम लिख सकते हैं log m to the base a upon log n to the base a. यानी कि जैसे ही m और n है वैसे ही हमने लिख दिया, उसे आगे लॉग में लिख लिया और नीचे बेस हमने जिसमें भी चेंज करना है उसमें हम चेंज, चेंज कर सकते हैं। इसी की एक, अ, इसी का एक आउटकम होता है कि अगर हमारे पास log b to the base a है और इसके बेस को अगर हम इंटरचेंज करना चाहते हैं इस नंबर से, तो सिंपली हमें इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स लेना होगा, यानी कि a base b, यानी log b to the base a will be equal to 1 divided by log a to the base b। तो ये थोड़ा बहुत है जो पिछली क्लास में हमने पढ़ा था, उसका हमने आज रिवीजन कर लिया। अब आगे देखते हैं कि आज हमें क्या सीखना है। तो अब हम देखते हैं कि हम लॉग टेबल्स का कैसे यूज़ करेंगे। तो लॉग टेबल्स को जानने से पहले कुछ हम चीज़ें देखते हैं जो पिछली क्लास में हमने देखा था। 10 की पावर्स को, 10 की पावर्स को और लॉगरिथम में उससे क्या इन्फॉर्मेशन मिलती है वो देखते हैं। जैसे अगर मैं लिखूं यहाँ पे 10 टू द पावर 0 तो ये होगा 1, 10 to the power 1 is equal to 10, 10 to the power 2 is equal to 100, 10 to the power 3 is equal to 1000 और 10 to the power 4 is equal to 10,000। उसी तरह ऊपर हमने ले लिया 10 to the power minus 1, ये हो जाएगा 0.1, 10 टू द पावर माइनस 2 हो जाएगा 0.01 और 10 to the power minus 3 हो जाएगा 0.001। अगर इसे लॉगरिथमिक फॉर्म में लिखें तो हम कैसे लिखेंगे? सिंपली अगर इसे लिखना चाहें log 10 to the base 10 is equal to simply क्या आ जाएगा, यही पावर आ जाएगी, यानी यहाँ पे क्या आ जाएगा 2, यहाँ आ जाएगा 3, सेम चीज़, और यहाँ आ जाएगा ये 4। अब ये चीज़ यहाँ पे अप्लाई करी, करेंगे अगर हम log 1 to the base 10 तो हमें पता है कि इसका आंसर आने वाला है 0, क्योंकि यहाँ पे एक्सपोनेंट क्या है 0। वैसे ही इसे हम लिख सकते हैं log 0.1 to the base 10 is equal to minus 1, और इसे हम लिख सकते हैं log 0.01 to the base 10 is equal to minus 2, और इसे लिख सकते हैं माइनस थ्री। तो अब हमारे पास अगर 10 के पावर्स में अगर कोई नंबर दे रखा है तो उसका लॉगरिथम हम निकाल सकते हैं। अगर टू द बेस यानी कॉमन लॉगरिथम अगर हमें निकालना है और नंबर 10 के मल्टीपल के फॉर्म में है, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो, 10 के मल्टीपल्स के फॉर्म में है, तो लॉगरिथम हम बिल्कुल इन नंबर्स इंटीजर्स के फॉर्म में निकाल सकते हैं। लेकिन अगर नंबर कुछ भी रैंडम हो, जैसे कि 100 और 1000 के बीच का कोई एक नंबर दे दिया, जो हमने पिछले लेक्चर में क्वेश्चन पूछा था कि अगर हमारे पास नंबर हो 249 तो इसका लॉग हम कैसे निकालेंगे। तो इसको निकालने के लिए पहले देखते हैं कि इसकी वैल्यू जो, जो भी इसका लॉगरिथम आएगा 249 का, वो कहाँ किसके करीब होना चाहिए। तो अगर इस इस, अ, सीरीज़ को देखें या इस टेबल को देखें तो इसमें ही वो नंबर कहाँ फिट होता है, वो कहीं ना कहीं फिट होता है 100 और 1000 के बीच में। ये 100 और 1000 के बीच में कहीं भी आएगा 249। 100 के लिए लॉगरिथम की वैल्यू कितनी है, 2 है, और 1000 के लिए कितनी है, 3 है।
यानी कि 10 टू द पावर 2 लॉगरिथम क्या आ जाएगा 2 और 10 टू द पावर 3 के लिए आ जाएगा, सॉरी ये आ जाएगा 3। यानी कि 249 का जब लॉगरिथम निकाला जाएगा तो उसकी वैल्यू कहीं ना कहीं 2 और 3 के बीच में आएगी, और 2 और 3 के बीच में आएगी यानी कि 2 और डेसिमल में कुछ उसके साथ जुड़ा होगा, यानी कि इंटीग्रल पार्ट एक होगा उसका और एक होगा उसके साथ डेसिमल वाला पार्ट यानी फ्रैक्शन वाला पार्ट। तो अब हम इस लॉगरिथमिक फॉर्म को जो ये निकलने वाला है इसके हमने इंटीग्रल पार्ट को तो पता कर लिया कि 100 और 1000 के बीच में है तो आएगा इंटीग्रल पार्ट 2, लेकिन डेसिमल के बाद अब क्या होगा, क्या आएगा, उसे हम जानने की कोशिश करेंगे log table से। तो हमें लॉग 249 का अगर, अगर हम इसका लॉगरिथम निकालना है तो उसके लिए हमें log table की मदद लेनी पड़ेगी, और खासकर डेसिमल के बाद वाले पार्ट के लिए। पहला पार्ट तो हमने गेस करके बता दिया कि ये 100 से 1000 के बीच में है तो इसकी वैल्यू आ जाएगी 2 पॉइंट समथिंग समथिंग, यानी कि इसका इंटीग्रल पार्ट आ जाएगा 2। अगर इसे और देखें, कुछ और एग्जांपल्स लेके देखते हैं, तो अगर मैंने वैल्यू ले ली है 0.7, अगर इसको सिंपली देखा जाए और इसका हमें लॉग निकालना हो टू द बेस 10, तो पहला गेस हम कैसे करेंगे, क्या आएगा डेसिमल से पहले क्या आएगा वो इस टेबल को देखकर हम गेस कर सकते हैं। सबसे पहले लोकेट करने की कोशिश करते हैं कि 0.7 इन फैक्टर्स में से किसके किनके किनके बीच में है। तो 1 से छोटा है लेकिन 0.1 से बड़ा है, यानी कि 0 पॉइंट और 1, 1 और 1 के बीच में है। अब यहाँ पे इसकी लॉगरिथम की वैल्यू 0 है और यहाँ पे है माइनस वन, यानी कि अब वैल्यू क्या आने वाली है, जो भी लॉगरिथम की वैल्यू आई है 0 से कम आनी चाहिए और माइनस वन से बड़ी आनी चाहिए, यानी कुल मिला के निगेटिव आएगा लेकिन माइनस वन से बड़ा और 0 से छोटा, यानी कि कुछ इस तरह का फॉर्म होगा उसका, minus zero point something something decimal में। तो यहाँ भी हमने पहला गेस क्या कर लिया कि इंटीग्रल पार्ट जो आएगा लॉगरिथम का वो होगा माइनस जीरो। ठीक है, इसी तरह अगर एक और नंबर ले लूँ मैं माइनस जीरो पॉइंट जीरो सेवन, तो माइनस जीरो पॉइंट जीरो सेवन कहाँ लाई करेगा, वो जीरो पॉइंट वन और जीरो पॉइंट जीरो वन के बीच में लाई करेगा। तो कहीं ना कहीं उसकी वैल्यू जो आएगी लॉगरिथम की वैल्यू वो माइनस वन और माइनस टू के बीच में आएगी, यानी इसका लॉगरिथम क्या आएगा, ये आएगा माइनस जीरो पॉइंट। एक और एग्जाम्पल लेके देखते हैं। अब एग्जाम्पल लेते हैं 2 का, लॉग 2, लॉग 20 और लॉग 200, साथ में लॉग 2000 भी ले लेते हैं। अब इनमें कंपेयर कर करके देखते हैं कि इन नंबर्स को बदलने पे, यानी कि 2 ही है, 2 के मल्टी और मल्टीप्लाई किया है 10 से अलग अलग बार, यहाँ 10 से, यहाँ 10 टू द पावर 2 और यहाँ 10 टू द पावर 3। तो इन वैल्यूज़ को हम देखेंगे कि कैसे इस टेबल की मदद से हम कुछ गेस कर सकते हैं। लॉग 20 को अगर लोकेट करें तो ये कहीं ना कहीं 10 और 100 के बीच में है, यानी कि इसकी लॉगरिथम की वैल्यू भी कहाँ से कहाँ के बीच में आएगी, 1 और 2 के बीच में आएगी। तो ये कुछ आने वाला है 1 पॉइंट समथिंग।
200 कहाँ आता है, 100 और 1000 के बीच कहीं है, तो इसकी वैल्यू क्या आने वाली है, 2 पॉइंट समथिंग डेसिमल्स में कुछ होगा। वैसे ही 2000 कहाँ है, इन दोनों के बीच में है, यानी इसकी वैल्यू क्या आने वाली है, 3 पॉइंट समथिंग। और उसी तरह लॉग 2 कहाँ पे है, लॉग 2 है 1 और 10 के बीच में, तो इसकी वैल्यू आने वाली है 0 पॉइंट समथिंग। तो सिर्फ हमने यहाँ पे जीरोस बढ़ाया और वहाँ पे देखिए कैसे ये नंबर सिर्फ इंटीग्रल पार्ट सिर्फ लीनियरली कैसे बढ़ रहा है, 0 1 2 3। तो इसी तरह देख सकते हैं कि अगर हमने zero point log zero point two ले लिया होता तो ये सिंपली क्या हो जाता, माइनस में चला जाता और माइनस में फिर हमारे पास एक आता समथिंग समथिंग, तो एक डेसिमल आ जाता वहाँ पे, तो माइनस जीरो पॉइंट जीरो एक और जीरो जुड़ जाता, क्योंकि यहाँ पे तो नंबर से यहाँ पे एक जीरो जुड़ जाएगा क्योंकि वहाँ पे निगेटिव साइन है। तो ये एक ट्रेंड देख रहे हैं कि अगर नंबर हमें दिख रहा है तो हम ये पता कर सकते हैं कि इंटीग्रल पार्ट में यानी कि डेसिमल से पहले वाला पार्ट जो है वो क्या हो सकता है। तो पहला गेस हमने यहाँ पे लगा लिया। अब आगे देखते हैं कि इस इंटीग्रल पार्ट को और उसके आगे वाले फ्रैक्शनल पार्ट को हम क्या कहते हैं। तो कोई भी नंबर लिया हमने अगर लॉग एन, तो इसकी कुछ वैल्यू आएगी। मान लीजिए कि डेसिमल है, डेसिमल से पहले एक पार्ट है और डेसिमल के बाद एक पार्ट है। तो जो डेसिमल के पहले वाला पार्ट है उसे हम क्या बोलते हैं, इंटीग्रल पार्ट। इंटीग्रल पार्ट, क्योंकि यहाँ पे कौन होते हैं, इंटीजर्स होते हैं, तो यह है इंटीग्रल पार्ट। वहीं दूसरा पार्ट जो है वो है जो फ्रैक्शन में है, यानी डेसिमल के बाद है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, फ्रैक्शनल पार्ट। तो किसी भी नंबर का लॉगरिथम अगर हम निकाल रहे हैं, जैसे पिछले क्लास में हमने देखा था कि लॉग 3 क्या होता है, इसकी वैल्यू हमने देखी थी 0.4771, यानी कि अगर इस नंबर को देखें लॉग 3 के की जो भी वैल्यू है उसे देखें तो डेसिमल से पहले है 0, यानी इसका इंटीग्रल पार्ट 0 है, जबकि फ्रैक्शनल पार्ट क्या है 4771, यानी 0.4771 उसका क्या है, फ्रैक्शनल पार्ट है। इस इंटीग्रल पार्ट को लॉगरिथम टेबल्स में एक नया नाम दिया गया है, या लॉगरिथमिक रिलेशंस जब हम पढ़ते हैं, लॉग की वैल्यूज निकालते हैं, तो इस इंटीग्रल पार्ट को एक नया नाम दिया जाता है, उसे बोला जाता है कैरेक्टरिस्टिक्स। तो इसे बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक इंटीग्रल पार्ट को। और वहीं फ्रैक्शनल पार्ट को भी एक नया नाम दे दिया जाता है और उसे बोल दिया जाता है मैंटीसा। तो अब कुल मिला के लॉगरिथम को हमने दो पार्ट्स में बांट दिया। किसी भी नंबर का लॉगरिथम निकालना है तो हम उसे दो पार्ट्स में देखेंगे, डेसिमल से पहले कैरेक्टरिस्टिक जो कि इंटीग्रल पार्ट है और डेसिमल के बाद मेंटीसा जो कि उसका फ्रैक्शनल पार्ट है, या डेसिमल पार्ट भी बोल सकते हैं क्योंकि वो डेसिमल के बाद आने वाला है। तो कैरेक्टरिस्टिक हमने जस्ट पिछली बार पिछले एग्जाम्पल्स में हमने निकालने की कोशिश की थी, वो कैरेक्टरिस्टिक ही था जो हमने उस टेबल को देखने देखकर हमने वो निकाला था। लेकिन अगर कैरेक्टरिस्टिक निकालने के कुछ रूल्स हों तो उसे हम कैसे देखेंगे कि किन रूल्स से कैरेक्टरिस्टिक निकाला जा सकता है कि हमें गेस भी नहीं करना पड़े और सिंपली हम नंबर को देखें और उसके कैरेक्टरिस्टिक को फाइंड आउट कर पाएँ।
तो कैरेक्टरिस्टिक निकालने के लिए हमारे पास कुछ रूल्स होंगे और उनसे हम निकालेंगे। जबकि मेंटीसा यानी कि जो फ्रैक्शनल पार्ट होगा लॉगरिथम का, उसको पता करने के लिए, उसको फाइंड आउट करने के लिए हमें लॉग टेबल्स की मदद लेनी पड़ेगी। तो सबसे पहले देखते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक जानने के लिए कौन से रूल्स होते हैं। तो पिछले पिछले प्रॉब्लम में हमने देखा था कि अगर डिजिट्स इस तरह से वेरी कर रही हैं तो इंटीग्रल पार्ट कैसे वेरी कर रहा है। अब इसी इंटीग्रल पार्ट को ही तो कैरेक्टरिस्टिक बोलते हैं। तो अब देखते हैं, कुछ ट्रेंड देखते हैं इसी एग्जाम्पल को देखते हुए। जब हमारे पास सिर्फ दो डिजिट्स थे तब इंटीग्रल पार्ट वन था, जब तीन डिजिट्स हैं तो इंटीग्रल पार्ट टू है, जब चार डिजिट्स हैं तो इंटीग्रल पार्ट थ्री है। यहाँ पे डेसिमल वाले पार्ट्स नहीं लिए हमने अभी, यहाँ पे डिजिट सिर्फ वन है तो वहाँ पे इंटीग्रल पार्ट जीरो है। यानी कि यहाँ से एक चीज़ रिलेट कर सकते हैं कि जितने डिजिट्स यहाँ पे हैं उससे एक कम ही क्या है यहाँ पे इंटीग्रल पार्ट है। यानी कि हमारा कैरेक्टरिस्टिक क्या होगा, जो भी नंबर गिवन है उसका हमें इंटीग्रल पार्ट देखना है और उस इंटीग्रल पार्ट में जितने डिजिट्स हैं माइनस वन, यानी कि यहाँ पे कुल कितने डिजिट्स हैं वन टू थ्री फोर, तो इसका कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा फोर माइनस वन यानी थ्री, इसका कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा थ्री माइनस वन, इसका कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा टू माइनस वन और इसका कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा वन माइनस वन। डेसिमल्स वाले पार्ट का अभी देखेंगे, डेसिमल्स अगर हैं तो उनमें हम कैसे, यानी कि जीरो वन से कम अगर नंबर है तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक कैसे देखेंगे वो भी अभी देख। अभी हम सिर्फ वन से ज़्यादा बड़े नंबर्स की कैरेक्टरिस्टिक देख रहे हैं। तो जब भी डिजिट्स दिखे हमें, मतलब जितने भी डिजिट्स हैं उस डिजिट्स को काउंट करना है और उसमें से एक हमें सब्सट्रैक्ट कर देना है, वही हमारा क्या होगा, कैरेक्टरिस्टिक होगा। तो अब देखते हैं कुछ और एग्जाम्पल्स और फिर उनके कैरेक्टरिस्टिक निकालने की कोशिश करते हैं। जैसे हमने ले लिया अगर एग्जाम्पल सेवन फोर थ्री टू, ये एक नंबर है। फिर मैंने एक नंबर लिया है seven four three point two, seven four point three two, seven point four three two, ये इतने नंबर्स ले लिए। अब इनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगे, तो सबसे पहले नंबर को देखते हैं और इसके इंटीग्रल पार्ट को देखते हैं। अगर यहाँ पे इंटीग्रल पार्ट कोई फ्रैक्शनल पार्ट नहीं है तो हम सिंपली इसको डेसिमल के बाद जीरो लिख सकते हैं। इसके इंटीग्रल पार्ट को देखा जाए तो कितने डिजिट्स हैं, वन टू थ्री फोर, तो इसका कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा four minus one is equal to three. उसी तरह इसका कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा one two three, three minus one is equal to two. वैसे ही इसका कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा one two, two minus one is equal to one, और इसका भी जीरो आएगा क्योंकि ये वन माइनस वन। तो कैरेक्टरिस्टिक क्या होगा, इंटीग्रल पार्ट में जितने भी डिजिट्स दिख रहे हैं हमें उसका, उससे हमें एक सब्सट्रैक्ट कर देना और हमें मिल जाएगा कैरेक्टरिस्टिक। अगर हमारे पास नंबर एक से छोटा है, एक से छोटा है तो कैरेक्टरिस्टिक क्या आएगा, निगेटिव आएगा। अभी तक जो नंबर्स हमने देखे थे वो वन से ज़्यादा थे, वन से बड़े थे, तो वन से बड़े नंबर्स का कैरेक्टरिस्टिक क्या आता है, पॉजिटिव आता है। लेकिन वन से छोटे नंबर्स का कैरेक्टरिस्टिक क्या आता है, वो आता है निगेटिव, और वो भी हम इस टेबल से रिलेट कर सकते हैं।
यहाँ पे देखा जाए तो जितने नंबर्स वन से छोटे हैं उनके लॉगरिथमिक वैल्यूज किसमें आ रही हैं, निगेटिव में आ रही हैं। जैसे सबसे जीरो कहाँ पे आ रहा है, जब वो वैल्यू वन है, तो वन से छोटा होते ही ये नंबर क्या होने लग रहा है, निगेटिव होने लग रहा है। तो निगेटिव होने पे क्या चेंजेज आएंगे वो अब हम देखते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं जिसमें हमने डेसिमल पार्ट लिया हुआ है। तो अगर हमारे पास डेसिमल्स में कोई नंबर है यानी वन से छोटा नंबर है, तो फिर से हम ऐसा कुछ नंबर लेते हैं zero point seven four three two, zero point zero seven four three two, zero point zero zero seven four three two और zero point zero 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 seven four three two. Seven point four three two का हमने देखा था कि इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या आता है, वन, क्योंकि इसके इंटीग्रल पार्ट में कितने इंटीजर्स हैं, वन, तो वन माइनस वन होगा उसका कैरेक्टरिस्टिक, सॉरी ये होगा one minus one is equal to zero. इसका कैरेक्टरिस्टिक होगा जीरो क्योंकि डिजिट्स क्या है, वन है। अब वन से छोटे नंबर का कैरेक्टरिस्टिक निगेटिव आएगा ये हमें पता है, लेकिन कितना आएगा ये अब देखते हैं। अगर इस ट्रेंड को फॉलो किया जाए तो डेसिमल जिस तरह से शिफ्ट हुआ है उतना ही शिफ्ट इसमें भी आ रहा है, तो ये होना तो चाहिए माइनस वन, ये माइनस टू होना चाहिए, ये माइनस थ्री और ये माइनस फोर। लेकिन देखते हैं कि ये क्या रूल्स हैं उसके। तो सबसे पहले देखेंगे कि डेसिमल के बाद कितने जीरोज हैं। अगर डेसिमल के बाद एक जीरो है या दो जीरो है तो क्या उसका कैरेक्टरिस्टिक होगा ये देखेंगे। यहाँ पे डेसिमल के बाद कोई जीरो नहीं है तो सिंपली क्या होगा, माइनस वन। अगर डेसिमल के बाद एक जीरो है तो हम निगेटिव तो लेंगे, लेकिन जितने जीरोज हैं पहले वो लिखेंगे नंबर प्लस वन। यहाँ पे भी अगर रिलेट करें तो हमने क्या किया, निगेटिव तो होगा ये हमें पता है। सिंपली हम क्या करेंगे, number of zeros after decimal देखेंगे। यहाँ पे कोई भी जीरो नहीं है तो मतलब जीरो है प्लस वन, तो ये आएगा माइनस वन। यहाँ पे देखा जाए तो निगेटिव होगा, लेकिन कितने जीरोज हैं, टू हैं, तो उसको न्यूमेरिकली हम क्या ऐड कर देंगे, वन ऐड कर देंगे, तो ये आ जाएगा माइनस थ्री। उसी तरह यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक क्या होगा, हम देखेंगे कि डेसिमल के बाद कितने जीरोज हैं, यहाँ पे तीन जीरोज हैं, तो इसमें सिंपली हम क्या कर देंगे, वन ऐड कर देंगे और ये आंसर आ जाएगा हमारे पास माइनस फोर। तो हमने देख लिया कि कैरेक्टरिस्टिक कैसे निकालते हैं। कैरेक्टरिस्टिक वन से बड़ा अगर किसी नंबर का निकाल रहे हैं तो वो पॉजिटिव आएगा, वन से छोटा निकाल रहे हैं तो वो निगेटिव आएगा। अब इसे कैसे डिनोट करते हैं, तो माइनस वन के बजाय इसे हम वन बार लिख देते हैं, इसे टू बार लिख देते हैं, इसे थ्री बार और इसे फोर बार लिख देते हैं। जैसे कुछ एग्जाम्पल लेके देखते हैं। अभी तक हमने सिर्फ कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात की, अभी तक मेंटिसा के बारे में बात नहीं की। जब मेंटिसा के बारे में बात करेंगे तो हम लॉग टेबल्स का यूज़ करेंगे। तो अब हम देख रहे हैं एग्जाम्पल कुछ कैरेक्टरिस्टिक निकालने के। तो हम देखेंगे एक जैसे एग्जाम्पल है एट फोर फाइव थ्री। अब इसी के अलग अलग वेरिएशंस ले रहे हैं, अलग अलग वेरिएशंस लेके देखते हैं। जैसे अगर हमने डेसिमल यहाँ पे लिया एक बार, एक बार डेसिमल फाइव थ्री, यहाँ पे एट फोर फाइव थ्री, एक बार हमने ले लिया है नंबर जीरो पॉइंट जीरो जीरो। तो अगर कैरेक्टरिस्टिक देखा जाए तो सबसे पहले देख रहे हैं यहाँ नंबर दोनों वन से बड़े हैं, तो हम क्या देखेंगे, डेसिमल से पहले अगर चार डिजिट्स हैं तो इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या आ जाएगा, फाइव।
यहाँ पे डेसिमल से पहले तीन डिजिट्स हैं तो यहाँ कैरेक्टरिस्टिक क्या आ जाएगा, सॉरी यहाँ पे चार डिजिट्स हैं तो ये आ जाएगा four minus one is equal to three. यहाँ पे तीन डिजिट्स हैं तो ये आ जाएगा three minus one is equal to two. और यहाँ पे क्या देखेंगे, चूंकि वन से छोटा नंबर है तो हम डेसिमल के बाद नंबर ऑफ जीरोस देखेंगे। नंबर ऑफ जीरोस हैं तीन, तो हमें पता है कि निगेटिव सिर्फ ये वन से छोटा है तो निगेटिव आएगा, लेकिन निगेटिव में कितना आएगा, number of zeros plus one, तो यहाँ तीन जीरोज हैं प्लस वन, यानी कि ये माइनस फोर आएगा। और इसे हम कैसे डिनोट करेंगे, फोर बार से डिनोट करेंगे। तो इसके बाद अब कुछ एग्जाम्पल देखते हैं मेंटीसा के, कि मेंटीसा कैसे निकालेंगे। तो मेंटीसा निकालने के लिए हमें इसके डेसिमल पार्ट यानी किसी भी नंबर के फ्रैक्शनल पार्ट को देखना पड़ेगा। अगर हमारे पास नंबर है सेवन पॉइंट फोर थ्री टू, तो इसका मेंटीसा निकालने के लिए सबसे पहले हमें क्या देखना पड़ेगा, इसका, इस नंबर को हमें log table में देखना पड़ेगा। और log table में भी कैसे देखेंगे ये देखते हैं। सेवन पॉइंट फोर थ्री टू का हमें लॉग निकालना है, तो इसका कैरेक्टरिस्टिक हमें पता है कि ये इंटीग्रल पार्ट में जो नंबर है वो सेवन है, वो है सिंगल डिजिट का नंबर, तो उसका कैरेक्टरिस्टिक आने वाला है जीरो। लेकिन मेंटीसा कितना आएगा वो हमें फाइंड आउट करना है। तो हमारे पास नंबर है फोर थ्री टू, अब इस नंबर का मेंटीसा हम देखेंगे log table में। अब देखते हैं कि वो कैसे हमें वहाँ दिखेगा। पहले देखते हैं कि log table में सेक्शंस अलग-अलग हैं। सबसे पहला कॉलम है जिसमें कि दो डिजिट के नंबर्स हैं दस से लेके निन्यानवे तक, यानी सारे टू, टू डिजिट नंबर है, कोई भी सिंगल डिजिट या थ्री डिजिट का नंबर यहाँ पे नहीं है। फिर उसके बाद जीरो से लेके नाइन तक का एक कॉलम है जो कि हमें लॉगरिथम की वैल्यूज़ बताएगा उस नंबर के करस्पॉन्डिंग, और साथ ही उसके बाद मीन डिफरेंस है। तो अब डिपेंड करेगा कि हमारे पास डिजिट्स कितनी है। तो हमने एग्जाम्पल लिया है सेवन फोर थ्री टू, तो हम सबसे पहले उस नंबर को देखेंगे और नंबर के पहले दो डिजिट्स को पकड़ेंगे और फिर देखेंगे इस टेबल में सेवेंटी फोर कहाँ पे है। तो अगर हम इसे बात करें, हमारे पास नंबर है सेवन फोर थ्री टू। सेवन फोर थ्री टू होने के कारण हमें देखना पड़ेगा इस टेबल में सेवेंटी फोर। तो सेवेंटी फोर देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम नीचे आएंगे इस टेबल में और देखेंगे कि सेवेंटी फोर के रो में कैसी वैल्यूज़ एग्जिस्ट करती हैं। तो सेवेंटी फोर नंबर है सेवन फोर थ्री टू, तो सेवेंटी फोर वाले रो में हम जाएंगे और उसमें भी हम कहाँ जाएंगे, फोर, सेवेंटी फोर के बाद हम जाएंगे थ्री, यानी थर्ड कॉलम में जीरो वन टू थ्री, नंबर भी यहाँ मिल रहा है eight seven one zero, eight seven one zero ये मिला। अब हमें टू आगे नंबर दिया है, ये टू हम जाएंगे उस मीन डिफरेंस में, यानी सेवेंटी फोर के ही रो में हम जाएंगे मीन डिफरेंस टू, और टू का मीन डिफरेंस क्या है यहाँ पे, वो है वन। तो इसमें हम क्या ऐड कर देंगे वन, तो सिंपली ये क्या आ जाएगा एट सेवन वन वन। तो कुल मिला के हमने क्या कर लिया, हमने मेंटीसा निकाल लिया, सेवन फोर थ्री टू का मेंटीसा निकाल लिया, वो आया एट सेवन वन वन।
एट सेवन वन वन। तो अब हम यहाँ देखते हैं इसकी वैल्यू, तो यहीं पे ये आ गया है मेंटिसा इसका zero point eight seven one one. तो सिंपली इसका लॉगरिथम भी क्या हो जाएगा, चूंकि इंटीग्रल पार्ट हमें पता है जीरो है, तो उसका मेंटिसा, मेंटिसा जो मेंटिसा होगा वही उसका लॉगरिथम हो जाएगा। तो हमने सबसे पहले क्या फाइंड आउट किया, इसका कैरेक्टरिस्टिक फाइंड आउट किया, फिर हमने फाइंड आउट किया इसका मेंटिसा, और ओवरऑल हमें इसका लॉगरिथम पता चल गया। अगर इसी नंबर को हम ऐसे ले लें 74.32, तो क्या डिफरेंस आएगा। 74 को देखकर हम ये कह सकते हैं, ये कह सकते हैं कि इसका कैरेक्टरिस्टिक जो होगा वो क्या होगा, वन होगा, क्योंकि दो डिजिट्स हैं इंटीग्रल पार्ट में। अब इसके बाद जो इसका मेंटिसा आएगा वो सेम आएगा, क्योंकि आप किसी भी नंबर को देखोगे तो हमें सबसे, हम log table में जब जाएंगे तो हमें इसी नंबर को देखना होगा, हमें डेसिमल से यहाँ पे कोई रिलेशन नहीं है। तो 7432 को जब हम फिर से log table में जाकर देखेंगे तो सेम यही वैल्यू मिलेगी, zero point sorry one point eight seven one one, यानी कि जो कैरेक्टरिस्टिक वाला पार्ट है उसको हमें ऐड कर देना है इंटीग्रल सॉरी फ्रैक्शनल पार्ट में, यानी कि मेंटिसा के साथ। तो इस तरह से अगर एग्जाम्पल लें और देखें कि लॉग की क्या वैल्यूज़ आती हैं, तो हम सबसे पहले देखते हैं वही एग्जाम्पल जो हमने पिछली क्लास में पूछा था, लॉग 249। अब लॉग 249 निकालना है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसका इंटीग्रल पार्ट क्या है, यानी इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है। तो इसका इंटीग्रल पार्ट में तीन डिजिट्स हैं, 249, तीन डिजिट्स हैं, तो इसका कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा three minus one is equal to two. अब इसका मेंटिसा निकालते हैं, तो मेंटिसा निकालने के लिए हम सब, हम कहाँ जाएंगे, हम जाएंगे log table में। log table की हेल्प ली जाएगी और देखा जाएगा कि 249, 249 का मेंटिसा क्या होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं 249 का मेंटिसा कैसे निकालेंगे। तो 249 लोकेट करने के लिए हम सबसे पहले इसके पहले दो डिजिट्स, डिजिट्स को देखेंगे और उसको लोकेट करेंगे log table में। तो वो हमें मिल रहा है कुछ यहाँ पे। 24 के बाद जो नंबर है वो नाइन्थ है, इसका मतलब है 9 है, तो इसका मतलब हमें नाइन्थ कॉलम में वैल्यू देखनी पड़ेगी 24 के करस्पॉन्डिंग। तो 24 के ही रो में हम आगे बढ़ेंगे और कहाँ तक बढ़ेंगे, नाइन्थ कॉलम तक। तो ये वैल्यू हमें मिल रही है 3962, 3962। तो एक तरह से हमने क्या निकाल लिया, 249 का मेंटिसा निकाल दिया। यहाँ एक और डिजिट होता तब हमें मेन डिफरेंस ऐड करने की ज़रूरत पड़ती, यानी कि अगर यहाँ पे एक नंबर कुछ और रहता तो उस नंबर के करस्पॉन्डिंग हम मेन डिफरेंस देखते और उसे ऐड कर देते यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे हमें वैल्यू मिल गई है और यही हमारे लिए क्या होने वाला है, मेंटिसा होने वाला है। तो इसे हम वहाँ लिख सकते हैं सीधे 3962।
थ्री नाइन, ये हमारा मेंटीसा है। अब इस मेंटीसा को सीधे हम लॉगरिथम के फ्रैक्शनल पार्ट में लिख सकते हैं, तो ये आ जाएगा 2.3962। तो जो पिछली क्लास में हमने प्रॉब्लम लिया था उस प्रॉब्लम का हमें सॉल्यूशन मिल गया है। कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। एक एग्जाम्पल है log 3257 to the base 10। अब इसकी वैल्यू निकालनी है तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे, इसका कैरेक्टरिस्टिक निकालेंगे। कैरेक्टरिस्टिक तो बिना log table के हेल्प के निकाल सकते हैं। तो इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या होगा, इसमें है 1 2 3 4 डिजिट्स, 4 डिजिट्स हैं तो इसका कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा 4 माइनस 1 3। अब इसके डेसिमल पार्ट में क्या होगा, इसका मेंटीसा होगा। मेंटीसा निकालने के लिए फिर से हमें क्या हेल्प लेनी पड़ेगी, किसकी, log table की। तो log table का हेल्प लेते हैं और 3257 का लॉगरिथम निकालने की कोशिश करते हैं। 3257, 3257 निकालने के लिए हमें क्या ध्यान, ध्यान रखना है, सबसे पहले जो दो डिजिट्स हैं उनके करस्पॉन्डिंग इस टेबल में हमें देखना है। तो ये है 32, 32 है कुछ यहाँ, तो सबसे पहले वो नंबर लिख देते हैं 3257, 3257। अब 3257 के लिए सबसे पहले हम दो डिजिट्स, पहले जो दो डिजिट्स हैं उनको पकड़ेंगे और उसको लोकेट करने की कोशिश करेंगे log table में। 32 है यहाँ पे, ये हमें मिल गया। अब हमें तीसरा नंबर क्या है, 5। तो इसका मतलब है कि हमें इस कॉलम में, फिफ्थ कॉलम में जाना है। तो फिफ्थ कॉलम कहाँ पे है, ये है। यहाँ से ऊपर हम जाएंगे और 32 के करस्पॉन्डिंग वैल्यू देखेंगे, वो है 5119। अब यहाँ पे एक और डिजिट नहीं होता तो इसी को हम मेंटीसा बोल देते, लेकिन यहाँ पे एक और डिजिट है 7। ये 7 ही कहाँ मिलेगा हमें, मीन डिफरेंस वाली टेबल में मिलेगा। तो हमें और आगे जाना है और हमें सेवेंथ वैल्यू ले लेनी है। सेवेंथ वैल्यू कौन सी होगी, ये वैल्यू होगी, यानी कि ये वैल्यू है 9, तो इसका मीन डिफरेंस हो जाएगा 9। तो इसमें हमें क्या ऐड करना पड़ेगा, 9। तो ये हो जाएगा 998215, यानी मेंटीसा जो निकला वो क्या है, 5128, 5128। अब इस नंबर को हम यहाँ पे लिख देते हैं एज इट इज 5128, इसका मेंटीसा निकला। तो मेंटीसा अगर निकल गया तो कैरेक्टरिस्टिक हमें पता ही है, तो ओवरऑल लॉगरिथम की वैल्यू भी निकल गई। तो ये बस डेसिमल के बाद यही मेंटीसा हमें यहाँ पे लिख देना है 5128। अगर इसी में कुछ और फैक्टर्स यूज़ किए होते हैं, जैसे कि अगर इसी में 10 अगर ऐड कर दें तो क्या फ़र्क पड़ेगा, उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ ये नंबर बदल जाएगा। अगर एक यहाँ पे 0 ले लें, लॉग 10 32570, तो ये नंबर आ जाएगा 4.5128। वैसे ही अगर डेसिमल एक पीछे ले लिया जाए, लॉग 3257, यहाँ पे अगर डेसिमल ले लिया तो ये नंबर कुल मिला के आ जाएगा 2.5128। तो एक बात ध्यान रखिए, यहाँ इन नंबर्स को देखते हुए ये लग रहा है कि अगर डिजिट की सिग्निफिकेंट डिजिट्स अगर सेम हो, यानी कि ये नंबर 3257 ही हर जगह है और उसके बस डेसिमल्स रीलोकेट हो रहे हैं तो मेंटिसा पे कोई चेंज नहीं आने वाला है। यानी डेसिमल के पोजीशन से मेंटिसा को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। मेंटिसा को फ़र्क सिर्फ किससे पड़ता है कि वो नंबर्स क्या हैं, उसका पहले दो डिजिट्स क्या हैं और उसके अगले दो डिजिट्स क्या हैं, सिर्फ इसी पे डिपेंड करता है। ये नंबर ऑफ डिजिट्स या डेसिमल की जो पोजीशन है वो किसको अफेक्ट कर रही है, सिर्फ कैरेक्टरिस्टिक को अफेक्ट कर रही है। जब चार डिजिट्स है तो कैरेक्टरिस्टिक थ्री था, जब तीन पाँच डिजिट्स हैं तो कैरेक्टरिस्टिक फोर था। तो ये हमने देख लिया कि लॉग टेबल्स का यूज़ करते हुए हम कैसे लॉगरिथम की वैल्यूज़ निकाल सकते हैं। लेकिन इसके आगे हमें क्या देखना है, एंटी लॉग टेबल। जब लॉगरिथमिक टेबल देखते हैं तो दो पार्ट में आपको दिखा था log table, उसके जस्ट नीचे हमें मिलते हैं एंटी लॉग टेबल्स। तो एंटी लॉग टेबल्स का क्या यूज़ होता है और एंटी लॉग की टेबल से हम कैसे रूट्स निकाल सकते हैं, जैसे क्यूब रूट, स्क्वायर रूट, हम बेसिकली कुछ मेथड्स होते हैं निकालने के। लेकिन अगर आपको फिफ्थ रूट निकालना हो, थर्टींथ रूट निकालना हो किसी भी क्वेश्चन का, या फिर हमें किसी नंबर का ऐसे पावर दिया हुआ zero point seven three two की पावर नाइन अपॉन फोर, तो ऐसे नंबर्स को, ऐसे एक्सप्रेशंस को सिंप्लीफाई करने के लिए हमें लॉग टेबल्स के साथ एंटी लॉग टेबल्स का भी यूज़ करना पड़ता है, यानी एंटी लॉगरिथम का भी कॉन्सेप्ट यूज़ करना पड़ता है पड़ता है। तो एंटी लॉगरिथम के बारे में हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। अभी इस इस स्पेसिफिक लेक्चर में जो कि लॉगरिथमिक टेबल्स के बारे में था, यानी लॉग टेबल्स के यूज़ के बारे में था, इससे रिलेटेड अगर कोई भी डाउट्स हो या क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उनका जवाब देने की कोशिश करूँगा। Thank you.